किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। किसान भाइयों, इस समय लहसुन की बुआई का काम शुरू हो चुका है, तो अब सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि हमें लहसुन की बुआई के समय कौन से खाद का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि अगर आप मार्केट में जाओगे तो आपको बुआई के समय प्रयोग किए जाने वाले खाद के रूप में बहुत प्रकार के खाद देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कुछ दुकानदार बोलते हैं कि आप एनपीके डालिए, कुछ दुकानदार बोलते हैं डीएपी डालिए। उसके साथ साथ आपको सिंगल सुपर फास्फेट और म्यूरेट ऑफ पोटाश यानी कि जो पोटाश वाला खाद आता है उसको प्रयोग करने की भी सलाह दी जाती है। लेकिन किसान भाइयों, हमें सबसे बेस्ट खाद का चयन करके उसी का प्रयोग अपने लहसुन की फसल में करना चाहिए। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन की बुआई के लिए सबसे बेस्ट खाद कौन सा है और उसी का प्रयोग हमें अपने लहसुन की बुआई के समय करना चाहिए। तो किसान भाइयों, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखना और उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। किसान भाइयों, अगर बात करें लहसुन की बुआई के समय हमें कौन सी खाद का प्रयोग करना चाहिए, तो सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि लहसुन को किन किन पोषक तत्वों की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो किसान भाइयों, लहसुन को प्रमुख रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश की ज़्यादा आवश्यकता होती है और उसके साथ जो सूक्ष्म पोषक तत्वों के अंतर्गत सल्फर आता है उसकी भी आवश्यकता लहसुन को ज़्यादा मात्रा में होती है। तो किसान भाइयों, हमें बुआई के समय नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश के साथ साथ सल्फर भी डालना ज़रूरी होता है। तो अब इन तीनों पोषक तत्वों और सल्फर सूक्ष्म पोषक तत्वों की पूर्ति के लिए हमें कौन से खाद का प्रयोग करना चाहिए, इसके बारे में बात करते हैं। तो किसान भाइयों, पहले नंबर पर जो खाद आता है वह होता है एनपीके बारह बत्तीस सोलह। अब इसकी बात करें तो इसमें नाइट्रोजन बारह प्रतिशत, फास्फोरस बत्तीस प्रतिशत और सोलह प्रतिशत इसमें पोटास होता है। तो किसान भाइयों, अगर आप इसका प्रयोग बुआई के समय करते हो तो इससे आपके खेत में आपके लहसुन के पौधे को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की प्राप्ति हो हो जाएगी। और किसान भाइयों, उसके साथ आप सल्फर के लिए सिंगल सुपर फास्फेट खाद का प्रयोग कर सकते हैं। सिंगल सुपर फास्फेट में आप दानेदार का भी प्रयोग कर सकते हैं और अगर आप चाहे तो पाउडर पाउडर फॉर्म में जो एसएसपी आता है उसका प्रयोग भी कर सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों, अब यहाँ पे सवाल पैदा होता है जो एनपीके में बारह बत्तीस सोलह यानी कि इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास होते हैं, उसकी जगह पर क्या हम डीएपी अठारह छियालीस प्लस पोटास का प्रयोग कर सकते हैं क्या? अब उसके बारे में बात करें तो डीएपी अठारह छियालीस में अठारह प्रतिशत नाइट्रोजन, छियालीस प्रतिशत फास्फोरस होता है, लेकिन उसमें पोटास बिल्कुल भी उपलब्ध नहीं होता है। तो किसान भाइयों, मैंने आपको वीडियो में पहले भी बताए हैं, लहसुन को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की भी बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो हमें पोटास डालना कंपलसरी है। तो इसके लिए किसान भाई क्या करते हैं कि डीएपी अठारह छियालीस लेते हैं और उसके साथ जो म्यूरेट ऑफ पोटास होता है यानी कि जो एमओपी होता है उसको मिक्स कर देते हैं। तो किसान भाइयों, एमओपी में साठ प्रतिशत पोटास मौजूद होता है। तो किसान भाइयों, अगर आप इस प्रकार से खाद डालते हैं यानी कि डीएपी अठारह छियालीस उसके साथ आप एमओपी को मिक्स कर देते हैं तो उससे आपके खेत में 18 प्रतिशत नाइट्रोजन, छियालीस प्रतिशत फास्फोरस और 60 प्रतिशत पोटाश चला जाता है। तो किसान भाइयों, इस प्रकार से देखा जाए तो एन पी के बारह बत्तीस सोलह की अपेक्षा डी ए पी अठारह छियालीस प्लस पोटास में पोटास का प्रयोग करने से आपके पौधे को ज़्यादा मात्रा में, ज़्यादा मतलब मात्रा में पोषक तत्वों की प्राप्ति होती है। तो मेरे हिसाब से डी ए पी अठारह छियालीस प्लस एम ओ पी यानी कि पोटास को मिक्स करके आपको बुआई के समय प्रयोग करना चाहिए। कुछ किसान भाई बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग भी करते हैं, लेकिन किसान भाइयों बारह बत्तीस सोलह का अगर आप प्रयोग करते हैं तो उसमें पोटास की मात्रा सिर्फ सोलह प्रतिशत ही होती है, जबकि पोटास का काम पौधे के कंद को बड़ा करने का होता है, उसके अलावा पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए होता है। तो किसान भाइयों, अगर आप इस प्रकार से सोलह प्रतिशत पोटास सिर्फ डालते हो तो उससे आपके लहसुन को पर्याप्त पोटास नहीं मिल पाता है, जिससे पौधे में आपको पोटास की कमी देखने को मिल सकती है। तो किसान भाइयों, इस प्रकार से मैं आपको राय दूंगा कि आप डी ए पी अठारह छियालीस का प्रयोग कीजिए और उसके साथ जो म्यूरेट ऑफ पोटास यानी कि एम ओ पी खाद आता है उसका प्रयोग भी कीजिए। और किसान भाइयों, आपको लहसुन की बुआई के समय सल्फर डालना ज़रूरी है। सल्फर के लिए आप सिंगल सुपर फास्फेट खाद का प्रयोग कर सकते हैं या फिर आप जो पिचानवे प्रतिशत बेंटोनाइट सल्फर आता है उसका प्रयोग भी कर सकते हैं, लेकिन आपको सल्फर डालना कंपलसरी है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में मैंने आपको बुआई खाद के बारे में जानकारी दी है। उम्मीद करता हूँ ये आपको अच्छी लगी होगी। तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। किसान भाइयों, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।